KKR की टीम ने IPL 2024 का खिताब जीत लिया है Final मुकाबले में KKR की टीम ने Sunriders हैदराबाद को मात दी इस सीजन की बात करें तो KKR की टीम के सभी प्लेयर्स का शांदार प्रदर्शन दिखा और टीम को तीसरी बार खिताब जिता दिया है लेकिन आपको बता दे IPL 2024 में कुछ ऐसे प्लेयर्स भी थे जिनका प्रदर्शन सांदार रहा था जिनोंने इस सीजन अपने खेल से सभी को प्रभावित किया जिस वज़े से उनके नाम भी कुछ रिकॉर्ड्स हैं और उनको भी इस IPL 2024 के फाइनल में अवर्ड्स मिले हैं तो एक-एक करके बताएंगे कि कौन से वो खिलाडी हैं जिनोंने IPL 2024 में अपने प्रदर्शन से सब को प्रभावित किया अगर बात करें IPL 2024 में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले खिलाडी के बारे में तो औरेंज कैप का खिताब जिस खिलाडी को जाता है वो है विराट कोली विराट कोली ने IPL 2024 में अपने बल्ले से RCB के लिए शांदार प्रदर्शन किया और ओरंज कैप का खिताब अपने नाम किया विराट कोली के प्रदर्शन की बात करे तो विराट कोली ने 15 मैचों में टीम के लिए 741 रन बनाए उनका स्ट्राइक रेट 154.70 का था वही IPL 2024 के परपल कैप विनर की बात करे तो परपल कैप का खिताब पंजाब किंग्स के गेंबाज हरसल पटेल ने जीता है हरसल पटेल भले ही पंजाब की टीम को प्लेयोप्स में ना पहुचा पाए हो लेकिन उन्हें अपनी गेंबाजी से सभी को प्रभावित किया हरसल पटेल के नाम इस सीजन 14 मैचों में 24 विकिट है और उनकी एकोनोमी 9.73 की है हरसल पटेल ने पंजाब के लिए अंतीम ओवर्स में शांदार गेंबाजी की और टीम के लिए कहते हैं महतपून विकिट निकाल के दिये वही अगर आईपेल 2024 के अगले अवर्ड की बात करें तो आईपेल 2024 का Most Valuable Player of the Award जो मिला है वो KKR के खिलाडी सुनील नरेन को मिला है सुनील नरेन ने टीम के लिए एक Valuable Asset का काम किया उन्होंने बैटिंग से टीम को शांदार प्रदर्शन करके दिया और गेंदबाजी से भी टीम को जीत दिलाई वही आईपेल 2024 के अगले अवर्ड की बात करें तो वो अगला अवर्ड है आईपेल सूपर स्ट्राइकर ओफ दाईयर मतलब की जो आईपेल में ताबर तोड बल्लेबाजी के लिए जिस खिलाडी का वर्ड मिला है और ऊस्ट्रेलिया के यानी की ड़ि-केपिटल से खेलने वाले जैख फ्रेशर मैगर जी हाँ दिल्ली के लिए जैख फ्रेशर मैगर ने शांदार स्टार्ट दिया टीम को ताबर तोड कहते हैं रिक पाउर प्ले में तो वो है इस IPL का सबसे यंग खिलाडी कावर्ड यानि की Emerging Player of the Year कावर्ड जो खिलाडी इस IPL में उभरता हुआ स्टार बना है वो है हैधराबाद का खिलाडी नितीस रेड़ी नितीस रेड़ी ने संराइजर्स हैधराबाद के लिए बहुत वैलुवल मैच में रन बनाए टीम को जब जरूरत थी तब उन्होंने अपना प्रदर्शन करके दिखाया भले ही प्लेयोप्स में उनका उस तरी से रन नहीं आए लेकिन इस खिलाडी ने हैधराबाद के लिए 20 साल की उमर में कहते हैं ना कि टीम को जब जरूरत थी अपने बल्ले से कमाल करके दिखाया अगर अगले अवोर्ड की बात करें तो वो अवोर्ड जाता है उस खिलाडी को जिसने इस IPL में सबसे ज़्यादा छक्के लगाये हैं यानि की सूपर सिक्से ऑफ दा सीजन और यह अवोर्ड जाता है संराइजर सहिदरबाद के ही खिलाडी को उनका नाम है आभिशेक शर् करते थे वो काफी जादा डिस्ट्रक्टिव थी आविशेक ने सीजन 42 छक्के जड़ दिये हैं और IPL 2024 में सबसे ज़्यादा छक्के मानने का रिकॉर्ड आविशेक के नाम है अगला जो अवोर्ड है वो इस सीजन का बेस्ट कैच का वर्ड यानि की कैच ऑफ दा सीजन का व रमंदीप ने अपनी शांदार फिल्डिम से टीम के लिए रण बचाएर और यहीवजा है कि की टीम फाइनल में इतनी शांदार तरीके से जीत हासिल की और तीसरी बार के की टीम चैंपियन बन गई है के क्यार की जीत में रमंदीप का जितना बैटिंग से योगदान है उत मिले और इन्होंने अपनी टीम को किसी ने बैटिंग से तो किसी ने फिल्डिंग से टीम को जीद दिलाई